कन्याकुमारी से प्रारंभ हुई कांग्रेस सांसद rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा का आज समापन श्रीनगर में हुआ। इस समापन समारोह में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे सहित प्रियंका वाड्रा भी शामिल हुई। पूरे कार्यक्रम के दौरान यहां बर्फबारी होती रही, लेकिन आम जनता और कांग्रेसी कार्यकर्ता निष्ठापूर्वक खड़े रहे। सभा को संबोधित करते हुए प्रियंका वाड्रा ने कहा कि इस भारत जोड़ो यात्रा का हर राज्य में, हर जिले में स्वागत हुआ है।
लेकिन जहां जहां गए, कन्याकुमारी से लेकर यहां श्रीनगर तक, जहां जहां गए तो लोग बाहर आए। किस लिए आए? किस लिए आए? क्योंकि इस देश में इस देश में अभी एक जज्बा है, इस देश के संविधान के लिए, इस देश की धरती के लिए, इस देश की अनेकता के लिए एक जज्बा है जो हर एक हिंदुस्तानी के दिल में आज भी है।
वहीं सभा को संबोधित करते हुए rahul gandhi भावुक हो गए। उन्होंने अपने दादी की और पिता की हत्या को याद किया और कहा कि भारत जोड़ो यात्रा का उद्देश्य यही है कि किसी के लिए भी दुख भरा फोन न आए और नफरत खत्म हो जाए।
यात्रा का लक्ष्य है कि ये जो फोन कॉल हैं, चाहे ये आर्मी के हों, चाहे सी आर पी एफ के हों, चाहे ये कश्मीर के लोगों के हो, ये फोन कॉल बंद हो जाए। कि ये फोन कॉल किसी बच्चे को, किसी मां को, किसी बेटे को ना लेना पड़े। मेरा लक्ष्य ये जो फोन कॉल हैं इनको बंद करने का है। अब अब देखिए, बीजेपी आर एस एस के लोग आक्रमण किस चीज पे कर रहे हैं। मुझे गाली देते हैं, मैं उनका धन्यवाद करता हूं, क्योंकि मैं जो मैंने आपको शून्यता की बात की, शिव की बात की, उसको मैं समझता हूं और मैं दिल से उनका धन्यवाद करता हूं कि जितना भी वो मेरे ऊपर प्रेशर डालें, जितनी भी गाली लगाएं, जो भी वो करें, उससे मैं सिर्फ सीखता हूं।